हेलो दोस्तों, मेरा नाम विजय, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Sudhir tutorial पर। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। आज का टॉपिक है हमारा सामान्य ज्ञान में हम भारत के राष्ट्र प्रतीक के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि आपके हर एग्जाम में पूछा जाने वाला टॉपिक है। मेरा नाम है विजय, आइए शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो आप कमेंट भी कर सकते हैं। आइए देखते हैं भारत के राष्ट्र प्रतीक के बारे में। पहला क्वेश्चन हमारा, भारत का राष्ट्रीय ध्वज क्या है? भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है वह है तिरंगा। तिरंगे के बारे में है, इसको डिजाइन किया था, इनका नाम है पिंगली वेंकैया। पिंगली वेंकैया द्वारा तिरंगे झंडे को डिजाइन किया गया था और इसे अपनाया गया था 22 जुलाई 1947 को, जिसे पिंगली वेंकैया ने डिजाइन किया था। और इसकी लंबाई होती है थ्री इंटू टू, यानी लंबाई होती है तीन रेशियो में और चौड़ाई होती है दो के रेशियो में। अगला क्वेश्चन है हमारा, जो कि है तिरंगे झंडे में कुल कितने रंग होते हैं? तिरंगे झंडे में कुल रंगों की संख्या है तीन, जो कि है केसरिया, सफ़ेद और हरा, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? जैसा कि मैंने पीछे देखा, लंबाई और चौड़ाई का अनुपात होता है, लंबाई तीन की होती है और चौड़ाई दो के रेशियो में होती है, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज में केसरिया रंग किस चीज़ को डिनोट करता है? यानी केसरिया रंग का क्या मतलब होता है राष्ट्रीय ध्वज में? इसका मतलब होता है देश का, देश की ताकत और साहस को यह डिनोट करता है केसरिया रंग। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है राष्ट्रीय ध्वज में सफ़ेद रंग का क्या संकेत होता है? यानी जो सफ़ेद रंग है इसका क्या मतलब है राष्ट्रीय ध्वज में? इसका मतलब है धर्म चक्र के साथ शांति और सत्य को संकेत करना, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज में हरा रंग क्या दर्शाता है? हरा रंग का महत्व है राष्ट्रीय ध्वज में, इसका मतलब है देश का शुभ, विकास और उर्वरकता को दर्शाता है या तिरंगा का हरा रंग, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है तिरंगे झंडे के चक्र में कुल कितनी तीलियां होती हैं? तिरंगे झंडे के चक्र में जो तीलियों की संख्या है वह होती है चौबीस।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है संविधान सभा ने तिरंगे को राष्ट्रध्वज के रूप में कब अपनाया था? संविधान सभा द्वारा तिरंगे को राष्ट्रध्वज के रूप में अपनाया गया है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत के राष्ट्र पक्षी का नाम क्या है? भारत के राष्ट्र पक्षी का नाम है मोर, जिसे 26 जनवरी उन्नीस को अपनाया गया था राष्ट्र पक्षी के रूप में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है राष्ट्र पक्षी मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? राष्ट्र पक्षी मोर का वैज्ञानिक नाम है पावो क्रिस्टेटस, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? भारत का राष्ट्रीय फूल है, जैसा कि इमेज में दर्शाया गया है, यह है कमल का फूल, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है राष्ट्रीय फूल जो कि है कमल, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? राष्ट्रीय फूल कमल का वैज्ञानिक नाम है नीलम्बो न्यूसीफेरा गार्टन, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय वृक्ष है बरगद का पेड़, जो कुछ इस प्रकार का दिखता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का जो राष्ट्रीय वृक्ष है इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? यानी बरगद का वैज्ञानिक नाम क्या है? बरगद का वैज्ञानिक नाम है फाइकस बेंगालेसिस, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अपने अगले।
हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गान क्या है? भारत का राष्ट्रीय गान है जनगण मन, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गान जो कि है जनगण मन, इसके रचयिता कौन है? इसके रचयिता हैं रविंद्र नाथ टैगोर जी, जो कि ये हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत का राष्ट्र चिन्ह क्या है? भारत का राष्ट्र चिन्ह है अशोक का चिन्ह, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अशोक का चिन्ह जो कुछ इस प्रकार का दिखता है। अगला क्वेश्चन है सत्यमेव जयते, जिसका मतलब होता है सत्य की ही जीत होती है, या भारत का राज्य चिन्ह कहाँ से लिया गया है? इस राज्य चिन्ह को लिया गया है सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ से, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत सरकार ने राष्ट्र चिन्ह को कब अपनाया था? यानी जो अशोक का चिन्ह है इसे भारत सरकार ने कब अपनाया है? इसे अपनाया गया है 26 जनवरी 1950 को, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, यह है सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? यानी जो यह शब्द है सत्यमेव जयते, इसे कहाँ से लिया गया है? इसे लिया गया है मुंडको उपनिषद से, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत का राष्ट्रीय पंचांग, पंचांग मतलब कैलेंडर क्या है? भारत का राष्ट्रीय पंचांग है जो कि है शक संवत, यानी भारतीय कैलेंडर का हम शक संवत के नाम से जानते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर शक संवत पर आधारित जो पहला माह है वह कौन सा है, या फिर कहें जो पहला माह है उसका क्या नाम है? भारतीय कैलेंडर के हिसाब से जो पहला माह है उस माह का नाम है चैत्र, जो कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? भारत का राष्ट्रीय पशु है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है, यह है बाघ, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पशु जो कि है बाघ, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? राष्ट्रीय पशु बाघ का वैज्ञानिक नाम है पेंथेरा टिग्रिस, जो कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का जो राष्ट्रीय मुद्रा है इसका चिन्ह क्या है? भारत का राष्ट्रीय मुद्रा चिन्ह है रुपया, जो कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा, सही होगा। और इसका जो डिजाइन है वह कुछ इस प्रकार का है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारतीय रुपया का प्रतीक चिन्ह किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? यानी जो भारतीय रुपए का या रुपए का जो डिजाइन है इसे किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? इसको डिजाइन किया है उदय कुमार ने, जो, जो कि ये हैं। इनके द्वारा ही भारतीय रुपए का प्रतीक को डिजाइन किया गया है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यह है भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? भारत की राष्ट्रीय नदी है गंगा नदी, जो, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। जो गंगा नदी की जो लंबाई है वह 2525 किलोमीटर है और यह उत्तराखंड के गंगोत्री हिमनद से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है और इसकी जो लंबाई है वह 2525 किलोमीटर है। और गंगा नदी को भारत की राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया था नवंबर 2008 को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? जो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है वह है डॉल्फिन, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? जैसा कि चित्र में दिया हुआ है, भारत का राष्ट्रीय फल है आम, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय फल आम का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? राष्ट्रीय फल आम का वैज्ञानिक नाम है मैंगीफेरा इंडिका, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी, जो कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। और हॉकी कुछ इस प्रकार से खेली जाती है। अगला क्वेश्चन है, किस व्यक्ति को हॉकी के जादूगर के नाम से जाना जाता है? जिस व्यक्ति को हॉकी के जादूगर के नाम से जाना जाता है उनका नाम है मेजर ध्यानचंद, जो कि ये हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर, जो कि है उनतीस अगस्त, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है भारत की राजभाषा क्या है? भारत की जो राजभाषा है वह है हिंदी, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा ने हिंदी को संवैधानिक रूप से राजभाषा कब घोषित किया है? हिंदी को संवैधानिक रूप से राजभाषा घोषित किया गया है चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय धरोहर पशु कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय धरोहर पशु है एशियाई हाथी, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? भारत का राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत जो कि वंदे मातरम है, इसके रचयिता कौन हैं? इसके रचयिता हैं श्री बंकिम चंद्र चटर्जी, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो आप कमेंट भी कर सकते हैं। धन्यवाद।